Hello everyone, ZN classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे BA 2nd year, ba 2nd year का 2021 में होने वाला पेपर जो कि एजुकेशन का है। ये पेपर 100 नंबर का होगा, जिसके लिए आपको 3 घंटे मिलेंगे। तो पहले इसका फॉर्मेट देख लेते हैं, किस तरीके से कितने सेक्शन यानी कितने खंड में डिवाइड होता है, कैसे इसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो हम देखते हैं ये जो हमारा पेपर होगा उसमें 3 सेक्शन यानी 3 खंड होंगे। पहला सेक्शन हमारा ए होगा, खंड ए, जिसमें कि आपको 6 क्वेश्चंस मिलेंगे। सेक्शन ए में 6 क्वेश्चन होंगे, 6 में से कोई एक क्वेश्चन आपको करना होगा, एक क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना होगा, जिसके लिए आपको 30 नंबर मिलेंगे, यानी कि सेक्शन ए से 30 नंबर आपके हो गए एक क्वेश्चन करने पर। अब आ जाता है सेक्शन बी। सेक्शन बी जो हमारा होगा उसमें आपको 10 क्वेश्चन मिलेंगे और 10 में से आपको 4 क्वेश्चन करने होंगे। हर क्वेश्चन के लिए आपको 12.5 नंबर मिलेंगे। इस हिसाब से ये हो जाएगा 50 नंबर का। सेक्शन बी हमारा 50 नंबर का हो जाएगा। अब आता है सेक्शन सी। सेक्शन सी जो होगा उसमें आपको 10 क्वेश्चन मिलेंगे और 10 में से आपको कोई भी 5 क्वेश्चन करने होंगे। हर क्वेश्चन के लिए आपको 4 नंबर मिलेगा, यानी कि 20 नंबर। अब ए जो हो गया वो हो गया 30 नंबर का, बी हो गया आपका 50 नंबर का और सी हो गया आपका 20 नंबर का। इस हिसाब से टोटल हो गया आपका 100। तो मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ आपको 100 नंबर का ये पेपर मिलेगा, जिसके लिए 3 घंटे आपको दिए जाएंगे। अब देखते हैं क्वेश्चन। देखिए पहला सेक्शन जो आएगा वो सेक्शन ए खंड आ होगा, जिसमें लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होंगे। 6 क्वेश्चन मिलेंगे आपको, 6 में से कोई एक क्वेश्चन आपको करना होगा, जिसके लिए आपको 30 नंबर मिलने वाले हैं। किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। पहला क्वेश्चन है, explain the nature of educational psychology, how does the knowledge of psychology helps a teacher to improve. शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को स्पष्ट कीजिए। मनोविज्ञान का ज्ञान एक शिक्षक को अच्छा बनाने में किस प्रकार सहायता देता है। दूसरा प्रश्न यहाँ से पूछा गया है, what is the what is the intelligence, discuss its various theories. बुद्धि क्या है, इसके विभिन्न सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what do you understand by philosophy, how are you benefited by studying educational philosophy. दर्शन से आप क्या समझते हैं, शिक्षा दर्शन के अध्ययन से आपको क्या लाभ हुआ। क्वेश्चन नंबर चौथा, describe the educational philosophy of Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore के शिक्षा दर्शन का वर्णन कीजिए। What do you understand by guidance, Describe the main principle of guidance. निर्देशन से आप क्या समझते हैं? निर्देशन के मुख्य सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the difference between guidance and counselling? Explain different types of counselling. निर्देशन और परामर्श में क्या अंतर है? परामर्श के विभिन्न स्तरों को स्पष्ट कीजिए। ये देखिए छह क्वेश्चन हो गए। अब छह में से जो सा आपको आता है वो ये क्वेश्चन आपको करना होगा। इस पूरे वीडियो में मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व आउट नहीं कर रहा हूँ। यदि आप चाहते हैं कि मैं क्वेश्चन सॉल्व आउट करूँ, आपको इसका सोल्यूशन प्रोवाइड करूँ, तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका सारा सोल्यूशन भी आपको दे दूंगा। यहाँ पर मैं आपको केवल पैटर्न बता रहा हूँ और लास्ट ईयर का क्वेश्चन जो आया था वो समझा रहा हूँ। तो मेन जो इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपको एक देखिए क्वेश्चन गाइडेंस से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। दूसरा आपका ये गाइडेंस और काउंसलिंग दोनों एक ही बात है, ये दोनों क्वेश्चन आप जरूर पढ़ना, क्वेश्चन एक इनमें से मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं तो आता है सेक्शन नंबर हमारा बी, जो कि खंड बा के नाम से होगा, यानी सेक्शन बी। इसमें शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस होंगे, लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे। ये क्वेश्चन जो होंगे इनमें से आपको केवल चार क्वेश्चन ही करने होंगे, फोर क्वेश्चंस आपको करने होंगे, जिसके लिए साढ़े बारह नंबर एक क्वेश्चन के लिए आपको मिलेगा, यानी कि पचास नंबर का ये सेक्शन आपका होगा, फिफ्टी मार्क्स का ये क्वेश्चन सेक्शन रहेगा। अब देखिए यहाँ पर कितने क्वेश्चन दे रखे हैं, दस, दस में से आपको चार करने होंगे। Describe the importance, merits and demerits of experimental method. प्रयोगात्मक विधि के महत्व, गुण दोषों को बताइए। Describe chief characteristics of backward childrens. पिछड़े बालकों की मुख्य विशेषताओं का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, explain in brief the nature of learning. अधिगमन की प्रकृति को संक्षेप में बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट आर सब्जेक्टिव मेथड्स. आत्मनिष्ठ विधियां क्या हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the nature of philosophy of education. शिक्षा दर्शन की प्रकृति क्या है। Next, according to idealism write the aim of education. आदर्शवाद के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य लिखिए। Next, what contribution Vivekananda has given in the field of education. Vivekananda ने शिक्षा के क्षेत्र में क्या योगदान किया है। What are the major problems of guidance. निर्देशन की प्रमुख समस्याएं क्या हैं। Define guidance, discuss its scope. निर्देशन को परिभाषित की करें, इसके विषय क्षेत्र की व्याख्या कीजिए। Explain the importance of test in guidance. निर्देशन में परीक्षणों के महत्व की विवेचना कीजिए। मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, एक क्वेश्चन आपको गाइडेंस से बड़ा मिलने वाला है। तो तीस नंबर का आप अगर गाइडेंस पढ़ के जाते हैं तो इस पूरे एजुकेशन के पेपर में आपको कोई भी फेल करने वाला नहीं होगा, टॉप भी आप ही करेंगे, क्योंकि गाइडेंस से आप देखिए सबसे ज़्यादा क्वेश्चन, ये देखिए एक क्वेश्चन, ये देखिए दूसरा क्वेश्चन, ये देखिए तीसरा क्वेश्चन, आपको चार करने हैं, तीन तो गाइडेंस से वैसे ही मिल गए और एक वहाँ पे मिल गया, यानी आपके गाइडेंस से सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो आप ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पढ़ के ज़रूर जाना। नेक्स्ट देखते हैं, सेक्शन आ जाता है हमारा सी।
अब सेक्शन जो सी है उसमें आपको 10 सवाल मिलेंगे जिसमें से 5 करने होंगे, यानी कि ये 20 नंबर का आपका रहने वाला है। तो देखिए सेक्शन सी में दो पार्ट इन्होंने बना दिए हैं, पहला ट्रू फॉल्स है, दूसरा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं। तो ट्रू फॉल्स में क्या है ये सारे मैं सॉल्व करा देता हूँ आपको, ट्रू फॉल्स और, अ, objective question. Psychology is the science of behaviour and experience given by Skinner. मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है, किसको, इसको स्किनर ने बताया। क्या ये बात सही है? मनोविज्ञान व्यवहार और अन-, अनुभव का विज्ञान है, स्किनर ने ये बताया था। सत्य या असत्य? तो ये सत्य है, ये ट्रू है, सत्य है। दूसरा है Freud is the originator of the psychoanalytic method. मनोविश्लेषणात्मक विधि के जन्मदाता फ्रॉड हैं, ये सत्य है या असत्य है? तो ये भी सत्य है। फ्रॉड का पूरा नाम आपको पता होना चाहिए, फ्रॉड का पूरा नाम है सिगमंड फ्रॉड। नेक्स्ट क्वेश्चन है human behaviour is the link that connects both education and psychology, true और फॉल्स। मानव विज्ञान की शिक्षा और मनोविज्ञान दोनों को जोड़ने वाली एक कड़ी है, क्या ये सत्य है या असत्य है? तो ये भी सत्य है। मानव व्यवहार ही शिक्षा और मनोविज्ञान दोनों को जोड़ने वाली कड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा education psychology is a book of Thorndike, true और फॉल्स। मनो, अ, शिक्षा मनोविज्ञान थॉर्नडाइक की पुस्तक है, सत्य या असत्य? तो ये भी सत्य है। ये पुस्तक लिखी है एडवर्ड थॉर्नडाइक ने। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आ जाते हैं, यानी वस्तुनिष्ठ प्रश्न बहुविकल्पीय हैं, इनमें से कोई एक सही होगा। तो देखते हैं, philosophy is the science of knowledge, who said it? Gentile, Rousseau, Spencer, Fichte. दर्शन विज्ञान, दर्शन ज्ञान का विज्ञान है, ये किसने कहा? जेंटिल ने कहा, रूसो ने कहा, स्पेंसर ने कहा या फिक्टे ने कहा? तो इसका सही आंसर है फिक्टे। फिक्टे ने ये कहा है। Which is impressed by naturalism, child, curriculum, soul, teacher. प्रकृतिवाद इनमें से किस पर बल देता है? बालक, पाठ्यक्रम, आत्मा या शिक्षक? तो इसका सही आंसर है पाठ्यक्रम। अब देखिए एक क्वेश्चन, एक बात आप ध्यान रखना, यहाँ पर क्या है, ये 1 2 3 4 5 6 और आगे भी क्वेश्चन है, 10 क्वेश्चन है, 10 में से कोई भी आपको 5 करने हैं, चाहे आप ट्रू फॉल्स भी ले सकते हैं और चाहे आप इधर ऑब्जेक्टिव भी ले सकते हैं। कुल मिला के आपको 5 क्वेश्चंस करने हैं। नेक्स्ट आ जाता है क्वेश्चन हमारा सातवां, which is followed by Plato, realism, idealism, naturalism, pragmatism. Plato किस वाद के प्रवर्तक हैं? यथार्थवाद, आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद। तो इसका जो सही आंसर है वो है बा आदर्शवाद। नेक्स्ट है the need of guidance is due to individual differences, multiplicity of curriculum, increase number of students, all of the above. निर्देशन की आवश्यकता का कारण है वह वैयक्तिक विभिन्नताएं, पाठ्यक्रम की विविधता, छात्र संख्या में वृद्धि या उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर है उपयुक्त सभी जो हैं वो निर्देशन की आवश्यकता का कारण है। Next question number 9, the first step of guidance process is to collect all information about the person, counselling, follow up programme, none of the above. निर्देशन प्रक्रिया का प्रथम सोपान है व्यक्ति के विषय में सभी संभव सूचनाएं प्राप्त करना, परामर्श, अनुगामी कार्यक्रम, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है बी, परामर्श जो होता है वो फर्स्ट गाइडेंस होती है किसी भी प्रोसेस के लिए। Guidance is to share responsibilities, order, information, help to improve opinion. निर्देशन है उत्तरदायित्व को साझा करना, आदेश, व्यक्तिगत दृष्टिकोण को थोपना। इसका सही आंसर है उत्तरदायित्व को साझा करना, टू शेयर रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो होती है वो गाइडेंस होता है। तो ये मैंने आपको जो एजुकेशन था ba 2nd year का लास्ट ईयर 2021 का जो पेपर था जिसका कोड था 12304, वो पूरा मैंने आपको बता दिया है और उसके ऑब्जेक्टिव और फिर ट्रू फॉल्स भी मैंने उसके आपको सारे बता दिए हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, और यदि आप चाहते हैं कि मैं आपको इसका सोल्यूशन भी प्रोवाइड करूं तो आप मुझे कमेंट करिए। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.